सुम्बुल तौकीर खान टीवी की पॉपुलर आक्ट्रिस में से एक हैं सुम्बुल ने शो इमली से घर घर में पहचान बनाई जिसके बाद सुम्बुल बिग बॉस में नजर आई वहीं अब काव्या एक जजबा एक जुनून में दिखाई दे रही हैं अक्ट्रिस इमली शो से उनके को स्टार फेहमान खान के साथ सुम्बुल के लिंक अप की खबरें खूब आती थी शो के दौरान भी और शो खत्म होने के बाद भी वहीं अब कुछ समय से सुम्बुल का नाम शो काव्या के उनके को स्टार मिशकत वर्मा के साथ जोडा जा रहा है शो में दोनों की ओन स्क्रीन जोडी को हर किसी ने खूब पसंद किया अब सुम्बुल ने खुद इस पर अपना रियाक्शन दिया है सुम्बुल ने एक लीडिंग मीडिया हाउस से बात करते हुए कहा कि उन्हें लिंक अप की खबरों से फर्क नहीं पड़ता आक्ट्रिस ने कहा कि मुझे पहले बहुत फर्क पड़ता था बहुत बुरा लगता था लेकिन अब मुझे इसकी आदत हो गई है मुझे लगता है कि यह सब चीजें होंगी ही लोग आपको ओन स्क्रीन देखेंगे तो आप तो सोचेंगे कि इनके बीच में कुछ जरूर है अब मैं कोई और शो करूंगी तब भी उसके कोस्टार के साथ मेरा नाम जुड़ जाएगा इसलिए मैं ज्यादा परवाह नहीं करती वेल जी नहीं पता उन्हें बता दें कि सुम्बुल ने हाल ही में इस धारावाहिक में अपने कोस्टार के साथ एक बेहत बोल्ड सीन किया था जिसके बाद सुम्बुल और उनके को अक्टर्स की लिंक अप की खबरें और भी ज्यादा तेज होने लगी हालां कि अक्टर्स इस बात को नहीं मान रही है लेकिन वो कहते हैं ना कि जहां चिंगारी होती है आग वहीं लगती है ये भी बताते चलें कि सुम्बुल के शो काव्या एक जजबा के ओफेर होने की खबरें सामने आई थी एक्टर्स ने ऐसी खबरों को सिरे से खारज करते हुए कहा कि ये सब गलत है ये फेक निउस है हमारा शो बंद नहीं हो रहा मैं रिक्वेस्ट करूँगी कि ऐसी खबरों पर विश्वास ना करें तो ये था सुम्बुल तौकीर खान का अपने को आक्टर के साथ अपने अफेर की खबरों पर रियाक्शन फाइनल काट निउस टेस्क